Hello friends, welcome back to the channel. और देखिए, हमने HPSC PGT commerce syllabus है उसको स्टार्ट किया हुआ है और इसी के साथ ही मैंने जो पार्टनरशिप है वहाँ से शुरुआत की है और पार्टनरशिप के ऊपर दो वीडियो आपकी पहले से ही अपलोड हो चुकी है, तो पहले आप उन वीडियोस को देखना। और आज के इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक रहेगा वह रहेगा गुडविल। तो आज हम चर्चा करेंगे गुडविल। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो सभी के सभी मैं आपको यहाँ पे नोट डाउन कराऊंगी, तो आप चाहो तो अपने शॉर्ट नोट्स भी बना सकते हो। और इसी के साथ ही मैं आपको एक बात और बता दूं, जो भी मैं आपको यहाँ बताऊँगी, हर एक जो सेंटेंस मैं यहाँ पे बोलूँगी या फिर राइट करूँगी, हर एक वर्ड आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आपको लगता है वीडियो लंबी है तो आप टू एक्स की स्पीड में देख सकते हो, लेकिन बीच में से कहीं से भी आप वीडियो है उसको स्किप ना करें, क्योंकि एक एक वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, एक एक वर्ड, एक एक सेंटेंस आपके लिए mcq बनेगा। क्योंकि जो मैं आपको करा रही हूँ बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन सेंटेंस मैंने उठाए हैं, ऐसा नहीं है कि फालतू में ऐसी मैं वीडियो को लंबी खींच रही हूँ, ठीक है। अगर किसी ने मेरी पूरी वीडियो देखी है, पहले से दो वीडियो पार्टनरशिप की डल चुकी है, तो वहाँ पे आप देख सकते हो हर एक सेंटेंस से आपका mcq बन रहा है। और आप, आप देख भी लेना, जब आपका पेपर होगा, एग्जाम होगा, तो मोस्टली आपको अगर आपने अच्छे से किया तो मेरी वीडियो से ही आपको काफ़ी सारे mcq देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये एक्सपीरियंस मैं पहले से ही ले चुकी हूँ। कैसे, जब केवीएस की हमने तैयारी की थी तो जैसे कि बच्चों ने ही बताया था कि मैम जो आपने कराया था डिक्टो वहीं से mcq आ रखे हैं। उम्मीद करती हूँ कि अब hpsc का जो आपका एग्जाम होगा उसमें भी आपका सेम देखने को मिले, ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ पे बिल्कुल इंपॉर्टेंट ही आपको करा रही हूँ। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं गुडविल। तो आज हम करेंगे गुडविल। गुडविल क्या है और यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है गुडविल के अंदर आपका methods of the valuation of the goodwill. तो कई बार आपका जो मेथड्स रहेंगे वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, उसके फॉर्मूलेज भी आपसे पूछे जा सकते हैं या एक छोटा सा न्यूमेरिकल भी आपको दिया जा सकता है और जिसमें आपको वह फॉर्मूला लगा के जो गुडविल है उसकी वैल्यू निकालनी होगी, ठीक है। तो मेथड्स पे हमारा मेन फोकस रहेगा, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं गुडविल क्या है, गुडविल कौन कौन से फैक्टर है जो गुडविल को अफेक्ट करते हैं, गुडविल का जो वैल्यू है उसकी निकालने की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो गुडविल का मतलब क्या है, तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि आप सभी को पता है। तो मेन अगर मैं यहाँ पे गुडविल का मीनिंग बताऊँ तो गुडविल का मीनिंग क्या है, रेपुटेशन ऑफ आ फर्म, ठीक है। कोई भी बिजनेस ऑफ फर्म है उसकी जो रेपुटेशन है उसको हम बेसिकली, या जो एक इमेज बन चुकी है फर्म की, उसी को हम क्या करते हैं, बोलते हैं गुडविल। गुडविल की वजह से ही एक जो फर्म है वो एक अच्छी पोजीशन पे रहती है और इसी के साथ ही वो हायर प्रॉफिट अर्न करती है without putting any extra effort. ज़्यादा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाए बिना ही जो एक फर्म होगी जिसकी गुडविल अच्छी होगी वो ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करेगी, या हम बोल सकते हैं कि जिसकी गुडविल अच्छी होगी वह फर्म जो नॉर्मल फर्म है या उसकी जो कॉम्पिटिटर फर्म है उससे जो प्रॉफिट रहेगा वो ज़्यादा अर्न करेगी, ठीक है। तो ये हमारा बेसिकली क्या कहलाएगा, गुडविल। इसी के साथ ही ये जो गुडविल है इसको हम देख नहीं सकते बट हम इसको फील कर सकते हैं।
अब हम इसको देख नहीं सकते, that's why it is an intangible asset. तो गुडविल हमारी कौन सी एसेट है, इनटेंजिबल एसेट है, ठीक है। और जो इनटेंजिबल एसेट है उसका जो ट्रीटमेंट है, उसका जो ट्रीटमेंट है वो हमारा कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हम करते हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26। तो देखिए ये ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। कोई बच्चा बोल सकता है कि मैम क्या बता रही है गुडविल, गुडविल का मीनिंग ये तो हमें ही पता, ऐसा कहाँ क्वेश्चन पूछा जाएगा। लेकिन अभी जो जैसे मैंने बताया ये पूछा जा सकता है गुडविल कौन सी एसेट है, इंटर, ये भी इजी है, अभी सबको पता ही है। लेकिन जो ट्रीटमेंट है, ठीक है, गुडविल का ट्रीटमेंट है, किस तरह से इसकी अकाउंटिंग करनी होगी, अकाउंटिंग करनी है या नहीं करनी, सारा हम डिटेल में अभी आगे करेंगे। तो वो हमें कौन बताएगा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 हमें बताएगा। इसी के साथ ही यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, आप नोट डाउन कीजिए कि जैसे ट्रेडमार्क है, ये भी हमारे क्या है, इंटेंजिबल एसेट है, ठीक है। ट्रेडमार्क है हमारे, कॉपीराइट है, और यहाँ पे एक आप पेटेंट लिख लीजिए। ये मैंने क्यों लिखवाया है, ये दोनों की जो वैलिडिटी है वो 50 साल तक रहती है, क्वेश्चन बन सकता है। और जो पेटेंट है इसकी 20 ईयर्स, ठीक है। तो ये नोट डाउन कर लीजिए, जो दो तीन बातें मैंने अभी आपको बताई है। पेटेंट 20 ईयर्स तक रहेगा, ट्रेडमार्क और कॉपीराइट है वो आपका 50 ईयर्स तक रहेगा। अब हम आगे बात करेंगे फैक्टर अफेक्टिंग द गुडविल, कौन कौन से फैक्टर है जो अफेक्ट करेंगे गुडविल को, तो ये आप अपने से भी कर सकते हो। तो देखिए नेचर ऑफ बिजनेस भी जो गुडविल है उसको अफेक्ट करेगा। इसी के साथ ही क्वालिटी ऑफ अ प्रोडक्ट है, एफिशिएंट मैनेजमेंट है, ये सब कैसे, देखिए मैनेजमेंट की अगर मैं बात करती हूँ, जितनी अच्छी मैनेजमेंट होगी, जितनी एफिशिएंट मैनेजमेंट होगी, उतनी ही फर्म हमारा ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करेगी और कहीं ना कहीं उसकी गुडविल ज़्यादा होगी। क्वालिटी ऑफ अ प्रोडक्ट, अगर एक फर्म है, एक बिजनेस है, वो क्वालिटी प्रोडक्ट अगर प्रोवाइड कराएगा तो ऑब्वियसली बात है कि भाई उनके जो गुडविल है वो क्या होगी, अच्छी होगी। तो ये काफ़ी सारे फैक्टर है, बुक के अंदर आप एक रीडिंग ले लेना, एक बार देख लेना कौन कौन से फैक्टर में भी एमसीक्यू में दो तीन फैक्टर देके और पूछ लिया जाए कि भाई इनमें से बताइए कौन से फैक्टर या कौन सा फैक्टर नहीं है जो कि गुडविल है उसको अफेक्ट नहीं करता। वैसे अगर नोट डाउन करना चाहो तो आप कर सकते हो। एफिशिएंट मैनेजमेंट है, इसके अंदर आपका क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट आ जाएगा, लोकेशन ऑफ बिजनेस आ जाएगा, अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल है, फेवरेबल कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। और इसी के साथ ही अगर और फैक्टर की बात करती हूँ मैं तो कुछ स्पेशल एडवांटेज है, मार्केट सिचुएशन है, लॉन्गर इस्टेब्लिशमेंट है, जितना जो बिजनेस ज़्यादा टाइम तक इस्टेब्लिश होगा उसकी गुडविल उतनी ही ज़्यादा देखने को आपको मिलेगी। इसी के साथ ही आपका एडवांटेज ऑफ पेटेंट है, पास्ट परफॉर्मेंस कैसी है, एक्सेस टू सप्लायर्स सप्लाईज, ठीक है, ये सब आपके किस में आ जाएंगे, यहाँ पे फैक्टर्स आ जाएंगे किसमें, affecting the value of goodwill. तो एक टॉपिक ये हो गया आपका। अब हम बात करेंगे नीड for the valuation of goodwill, need for the valuation of goodwill कि भाई जो गुडविल है उसकी वैल्यू निकालने की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि अभी हम आगे सीखेंगे ना methods of the valuation of goodwill हम सीखेंगे। तो भाई हमें ऐसी क्यों ज़रूरत पड़ती है कि जो गुडविल है उसकी वैल्यू हमें निकालनी पड़ती है। तो जब भी जो एग्रीमेंट है, जो पार्टनर्स है, जब भी वे एग्रीमेंट में कुछ भी चेंज करेंगे, उनका रिलेशनशिप जब भी चेंज होगा तो वहाँ पे हमारे, हमें ज़रूरत पड़ेगी गुडविल की वैल्यू निकालने की। तो रिलेशनशिप, रिलेशन कैसे चेंज होगा? अगर उन्होंने अपना प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज किया तो हम वैल्यू निकालेंगे गुडविल की। अगर कोई भी नया पार्टनर आएगा, means admission of a partner के टाइम, इसी के साथ ही at the time of retirement, at the time of death, या फिर दो जो फर्म है वे अमलगमेट हुई है, उस केस में भी हम क्या करेंगे, वैल्यू की गुडविल हम निकालते हैं। और इसी के साथ ही हमारा अगर हमने अपनी पार्टनरशिप फर्म है या जो बिजनेस है अगर हमने उसको बेच दिया है तो उ-, उस टाइम हम क्या करेंगे, हमें ज़रूरत होगी वैल्यूएशन ऑफ गुडविल की। तो अब हम आ जाते हैं जो कि हमारा main topic methods of the valuation of goodwill. तो आप भी हेडिंग बना सकते हो। हम बात करेंगे methods of valuation of goodwill. तो गुडविल को निकालने के कौन-कौन से मेथड है, तो ये है आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो मेथड्स की अगर बात करूँगी मैं तो यहाँ पे टोटल मैं फाइव मेथड्स की बात करूँगी कि हमारे पास से टोटल पाँच मेथड्स है जिनके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, जो गुडविल है उसकी वैल्यू को निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास मेथड आएगा एवरेज मेथड, ठीक है। फिर सेकंड हमारे पास ये फर्स्ट आएगा एवरेज मेथड, फिर आएगा हमारे पास super pro average profit method, average profit method first, उसके बाद आएगा सुपर प्रॉफिट मेथड, थर्ड आएगा हमारे पास कैपिटलाइजेशन मेथड, ठीक है। तीन मेथड आपको ये, अ, क्लास ट्वेल्थ में भी देखने को मिल जाएंगे। और अगर मैं और दो मेथड्स की बात करती हूँ, ये आपको फर्दर की क्लास में मिलेंगे बीकॉम एमकॉम में, परचेज कंसिडरेशन और हमारा फिफ्थ मेथड होगा एन्युटी मेथड, ठीक है। तो पांच मेथड है जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, ये फाइव मेथड्स है। तो आपको एटलीस्ट नेम तो पता होना ही चाहिए कि जो गुडविल की वैल्यूएशन करते हैं उसके टोटल कितने मेथड्स है। मे बी अगर आपको सिर्फ तीन ही मेथड्स पता हो और पेपर में आपको इनमें से कोई एक मेथड दे दिया जाए तो हो सकता है कि फिर वहाँ पे आपसे गलती होने के चांसेस हो जाए, ठीक है, क्योंकि आप तो सोचोगे बस हमने तो तीन ही मेथड किए हैं। <coughs> तो देखिए ये हमारे हो गए टोटल पांच मेथड। पांचों ही मेथड मैं आपको करा देती हूँ। सबसे पहले बात करेंगे हम एवरेज प्रॉफिट मेथड की। इसके अंदर भी हम दो तरह से गुडविल निकालते हैं। एक तो है हमारा सिंपल एवरेज प्रॉफिट मेथड और सेकंड है इसके अंदर हमारा weighted average profit method, weighted average profit method, ये मैंने शॉर्ट में लिख दिया, ठीक है। तो सबसे पहले अब हम बात करेंगे एवरेज प्रॉफिट मेथड की। एवरेज प्रॉफिट मेथड में भी हम बात करेंगे सिंपल एवरेज प्रॉफिट मेथड की, ठीक है। तो देखिए इसका सबसे पहले आप जब हम बात करेंगे एवरेज प्रॉफिट मेथड की, फर्स्ट हमारा क्या है, एवरेज प्रॉफिट मेथड। इसके अंदर हम जो गुडविल है वो कैसे निकालते हैं, उसके लिए हमें क्या चाहिए, गुडविल की वैल्यू कैसे निकलेगी, goodwill is equal to average profit multiply by number of the years of purchase, number of the years of purchase. बस ये दो चीज़ें आपको चाहिए। अगर आपके पास एवरेज प्रॉफिट है, number of the years of purchase है, तो आप इजीली क्या निकाल सकते हो, जो गुडविल है उसकी वैल्यू निकाल सकते हो। लेकिन क्वेश्चन में आपको इतना इजीली नहीं मिलेगा, ये तो आपको मिल जाएगा। एक छोटा सा न्यूमेरिकल आपसे पूछा जा सकता है जहाँ पे आपको number of the years purchase दे देंगे, लेकिन एवरेज प्रॉफिट बहुत ही रेयर चांसेस है कि भी आपको डायरेक्ट एवरेज प्रॉफिट भी दे दिया जाए। तो हमें यहाँ पे निकालना होगा एवरेज प्रॉफिट। एवरेज प्रॉफिट हम कैसे निकालते हैं, जितने भी सालों का प्रॉफिट क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है, प्रीवियस ईयर का जितने भी सालों का प्रॉफिट गिवन है तो सभी सालों का प्रॉफिट आप ऐड कर लोगे और जितने भी साल का गिवन है उसी से उसको डिवाइड कर दोगे। अगर मैं बात करती हूँ फोर इयर्स का प्रॉफिट गिवन है तो फोर से मैं क्या कर दूंगी डिवाइड, तो यहाँ से मेरा क्या निकल के आ जाएगा एवरेज प्रॉफिट। अगर थ्री इयर्स का प्रॉफिट गिवन है तो तीनों सालों के प्रॉफिट को मैं प्लस करके और उसको फिर किससे डिवाइड कर दूंगी, थ्री से। तो एवरेज तो आपको निकालना आता ही है, जितने साल गिवन है उतने से हम उसको डिवाइड करते हैं और उन्हीं सालों का प्रॉफिट उसको ऐड कर लेते हैं। अगर लॉस होगा तो माइनस हो जाएगा, इनकेस अगर किसी साल लॉस गिवन है तो उसको हम माइनस करके ले लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमें क्या निकालना होगा, एवरेज प्रॉफिट। तो ये हो जाएगा हमारा एवरेज प्रॉफिट। इसी के साथ ही आपको इसमें जो, अ, प्रॉब्लम जो आ सकती है, <clears throat> मे बी अगर क्वेश्चन को थोड़ा सा और लंबा अगर कर दिया जाए, थोड़ा सा और कंफ्यूजिंग अगर बना दिया जाए <clears throat> तो वे कई बार क्या करते हैं, जो एवरेज प्रॉफिट देते हैं ना, वो जो एक नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस से जो प्रॉफिट है या जो नॉर्मल कोर्स से जो एक्टिविटीज़ हमने की है उससे जो प्रॉफिट आना चाहिए ना, वो प्रॉफिट न देके आपको एक तरह से मैं बोल सकती हूँ कि भाई मिलावटी प्रॉफिट आपको दे सकते हैं। अब मिलावटी प्रॉफिट होगा तो भाई हमने उस प्रॉफिट में से जो मिलावट है ना उसको निकालना होगा और हमें जो प्योर प्रॉफिट है, जो शुद्ध प्रॉफिट है, पहले वो निकालना होगा और वह निकाल के ही फिर हम क्या कर सकते हैं, एवरेज प्रॉफिट निकाल सकते हैं। मिलावटी प्रॉफिट कैसे हो सकता है कि भी हो सकता है कि भी किसी साल के प्रॉफिट में उन्होंने कोई अबनॉर्मल लॉस है ना उसको माइनस कर दिया। तो आप ही बताइए क्या जो अबनॉर्मल लॉस है उसको हम माइनस हमें करना चाहिए था? नहीं ना, क्योंकि अबनॉर्मल लॉस का मतलब क्या कि भी जो कभी कभार हो गया, रेगुलर हमारा लॉस नहीं है। या फिर ऐसे ही हमने क्या कर दिया, जो अब नॉर्मल गेन है ना उसको हमने ऐड कर दिया हो प्रॉफिट में, तो अब हमें उसको माइनस करना पड़ेगा। या फिर कई बार हमने और कुछ मिस्टेक कर दिया, स्टॉक है उसका ओवर वैल्यूएशन कर दिया है या फिर अंडर वैल्यूएशन कर दिया। अगर हमने ये सभी मिस्टेक कर रखी है और ये सब करने के बाद अगर, अगर हमें प्रॉफिट गिवन है, it means वो आपका मिलावटी प्रॉफिट गिवन है। अब उसमें से जो भी गंदगी है, जो भी कूड़ा कचरा है, वो हमें बाहर निकाल के अपना शुद्ध प्रॉफिट निकालना है और शुद्ध प्रॉफिट निकाल के फिर हम एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे और फिर एवरेज प्रॉफिट निकाल के उसकी वैल्यू यहाँ पे पुट करके हम जो गुडविल है उसकी वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। तो अब देखिए अब वो कैसे निकालेंगे हम, या एक्चुअल बिजनेस प्रॉफिट एक तरह से बोल सकते हैं हम, जो एक्चुअल बिजनेस प्रॉफिट हमें, एक्चुअल बिजनेस प्रॉफिट हमें पहले निकालना होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जितने भी साल का आपका प्रॉफिट गिवन है, ठीक है, जैसे यहाँ पे आपका दो साल का प्रॉफिट गिवन है, 2021 का और 2022 का प्रॉफिट गिवन है, तो यहाँ पे पहले आप वो प्रॉफिट लिख लोगे जितना भी आपका गिवन है। अब आप फिर क्वेश्चन में उसके अकॉर्डिंग आपकी एडजस्टमेंट गिवन होगी कि भाई 2021 में हमने क्या गलती कर दी कि भाई हमने अब नॉर्मल लॉस है ना उसको काउंट कर लिया, ठीक है, या और भी जो भी है वो आपका क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा। तो इसलिए मैं आप यहाँ पे आइटम आपको बता देती हूँ कि फिर आपको कौन से आइटम माइनस करने पड़ेंगे, कौन से प्लस करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो जो आइटम ऐड करने पड़ेंगे उसमें जो फर्स्ट आएगा, फर्स्ट आएगा आपका अब नॉर्मल लॉस। अगर किसी ईयर में आपका अब नॉर्मल लॉस गिवन है प्रॉफिट मीन्स, तो वहाँ पे आप क्या करोगे, अब नॉर्मल लॉस उसको माइनस कर दोगे। उसके बाद हमारा आपने कोई loss on sale of fixed assets, loss on sale of fixed asset, ठीक है, आपने कोई भी फिक्स्ड एसेट्स है उसको सेल किया और उसको सेल करने से लॉस हुआ तो उसको भी हम ऐड कर देंगे। इसी के साथ ही हमारा ओवर वैल्यूएशन ऑफ, अगर हमने ओवर वैल्यूएशन कर लिया किसका, ऑफ ओपनिंग स्टॉक का, ठीक है, ओपनिंग स्टॉक को हमने ओवर वैल्यू कर लिया। पाँच हज़ार का हमारा ओपनिंग स्टॉक था लेकिन हमने गलती से ओपनिंग स्टॉक को दस हज़ार रुपये का दिखा दिया है, तो उसको भी हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। उसके बाद हमारा है कैपिटल एक्सपेंडिचर। जो कैपिटल एक्सपेंडिचर था उसको हमने ट्रीट कर लिया क्या, एज अ रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। हमने क्या मान लिया, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर मान लिया, तो उसको भी हम क्या कर देंगे, ऐड। ऐसे तो अगर मैं ये टॉपिक रहा ना तो बहुत लंबी वीडियो हो सकती है। अगर किसी बच्चे को अब ये भी हो सकता है, मे भी ये ना समझ में आया हो कि भी अब नॉर्मल लॉस को क्यों ऐड कर रहे हैं, loss on sale of fixed asset को क्यों ऐड कर रहे हैं, तो उसके पीछे भी बहुत बड़ी कहानी है, ठीक है। लेकिन मैं उम्मीद करती हूँ कि भाई आप HPSC का पीजीटी का अगर एग्जाम दे रहे हो तो आपको ये सब बातें पता होगी क्यों हमने ऐड किया, क्योंकि ये हम इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि ये सारी चीज़ें हैं ना, हमने जो हमारा प्रॉफिट था ना, जो हमने प्रॉफिट कैलकुलेट किया था, थोड़ा सा बता देती हूँ फिर भी। जैसे 2021 का चालीस हज़ार मेरा प्रॉफिट था, ये प्रॉफिट मेरा कब था 2021 का, ये मेरा प्रॉफिट कब है, जब मैंने ये सारी की सारी एडजस्टमेंट इस प्रॉफिट में कर रखी है, लेकिन ये मुझे नहीं करनी थी, लॉस मुझे माइनस नहीं करना था, लेकिन मैंने कर लिया है, कर लिया तो इसलिए अब मैं इसमें लॉस ऐड करूँगी, ठीक है। इसी तरह से जो सेल फिक्स्ड एसेट्स है वो हम हर साल तो सेल नहीं करते ना, कभी कभार है, तो इसलिए इस पे जो लॉस हुआ था वो भी मैंने माइनस करके लिया था, लेकिन ये मैंने गलती कर दी थी, मुझे माइनस नहीं करना था, तो अब मैं ऐड करूँगी इसको, ठीक है। और वैल्यूएशन ऑफ ओपनिंग स्टॉक मैंने कर दिया, पाँच हज़ार का मेरा स्टॉक था और मैंने उसको दस हज़ार, तो दस हज़ार का दिखा दिया, तो इसलिए वो जितना मैंने ज़्यादा दिखाया, पाँच हज़ार ज़्यादा दिखाया, तो उसको भी ऐड करूँगी। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ रहा है। तो ये इसी के साथ भी आपको और भी बहुत सारे आइटम देखने को मिल सकते हैं जिसको आपको ऐड करना पड़ सकता है, ठीक है। तो वो डिपेंड करेगा क्वेश्चन पे, क्योंकि अभी मैं सारे आइटम लिखवाऊंगी तो शायद बोर्ड पे भी ना आए, लेकिन जो मेन है, इंपॉर्टेंट है, मोस्टली ऐसे ही आपसे क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं, यही आइटम देके वे मैंने आपको यहाँ पे राइट डाउन करा दिए। अब इसी के साथ ही हमारे कुछ आइटम ऐसे होंगे जो हमें लेस करने पड़ेंगे, मीन्स वो गलती से हमने प्रॉफिट में ऐड कर लिए थे, अब हमें गलती का पता चल चुका, हमें तो एक्चुअल बिजनेस प्रॉफिट लेना है, तो अब हम उन आइटम को क्या करेंगे, माइनस करेंगे। कैसे, इसका उल्टा कर दीजिए। अब हमने क्या किया, जो अब नॉर्मल गेन है वो भी हमने प्रॉफिट में ले लिया था, लेकिन भी अब नॉर्मल गेन तो हम पी एंड एल अकाउंट में नहीं दिखाएंगे, नहीं दिखाएंगे तो अब इसको माइनस करेंगे। हमने गलती कर रखी है, गलती हो चुकी हमसे, अब उसको हम ठीक कर रहे हैं, ठीक है, तो अब हम उसको माइनस कर देंगे। इसी के साथ ही बिल्कुल इसका उल्टा कर दो, यहाँ पे loss on sale of fixed assets है तो यहाँ पे आ जाएगा आपका profit on sale of fixed assets, ठीक है। थर्ड आपका over valuation of opening stock है, यहाँ पे आ जाएगा अंडर वैल्यूएशन ऑफ, भी आपने जो वैल्यूएशन है वो अंडर कम लगा दिया, अंडर वैल्यूएशन आ जाएगा आपका, ठीक है। अंडर वैल्यूएशन भी आ सकता है या फिर हम यहाँ पे बोल सकते हैं over valuation of a closing stock आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अंडर वैल्यूएशन करके देखना पड़ेगा एक बार, इसको छोड़ दीजिए अभी के लिए क्योंकि मुझे चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे आप ओवर वैल्यूएशन ही कर लीजिए, लेकिन ओवर वैल्यूएशन आपका किसका हुआ, ऑफ ए क्लोजिंग स्टॉक का, ठीक है। वहाँ पे ओपनिंग स्टॉक का किया था, यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक का। इसी के साथ ही नेक्स्ट हमारा आ जाएगा यहाँ पे वही सेम, यहाँ पे उल्टा हो गया, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर था और उसको हमने क्या ट्रीट कर लिया, उसको हमने ट्रीट कर लिया एज आ कैपिटल एक्सपेंडिचर, ठीक है। और इसी के साथ ही कोई भी इनकम है या डिविडेंड है, इंटरेस्ट है ऑन इन्वेस्टमेंट पे, ठीक है, इंटरेस्ट है हमारा या कोई भी इनकम है किस पे, इन्वेस्टमेंट पे, डिविडेंड है, तो इसको भी हम क्या कर देंगे, माइनस। और इसी के साथ ही हम माइनस करेंगे कोई भी मैनेजमेंट कॉस्ट अगर आपकी गिवन है। तो ये सब करने के बाद तो फाइनली हमारे पास से लास्ट में क्या निकल के आ जाएगा, actual profit, actual business profit हमारा निकल के आ जाएगा। और फिर जितने भी ईयर्स का है तो यहाँ से वो एक्चुअल प्रॉफिट उठाएंगे और उतने ईयर्स को से डिवाइड करके, अब जैसे मैंने सिर्फ टू ईयर्स का लिया ना, तो टू ईयर्स का प्रॉफिट, जैसे मैं फॉर एग्जांपल पाँच हज़ार यहाँ पे आ गया मेरा और सात हज़ार यहाँ पे आ गया। एक्चुअल बिजनेस प्रॉफिट मेरा ये आ चुका है। तो अब एवरेज प्रॉफिट क्या निकलेगा मेरा, जितने भी साल का प्रॉफिट गिवन है, दो साल का प्रॉफिट गिवन है और उसको मैं टू से डिवाइड कर दूंगी तो ये आ जाएगा मेरा, यहाँ पे टू से डिवाइड करूँगी तो सिक्स थाउजेंड मेरा क्या निकल के आएगा, एवरेज प्रॉफिट निकल के आएगा। बस अब आपको एवरेज प्रॉफिट चाहिए था और ये number of the years of purchase आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, तो वहाँ जितना भी है टू थ्री फोर, तो जैसे छः हज़ार एवरेज प्रॉफिट निकल के आया और मैं मानती हूँ कि भी क्वेश्चन में आपका number of the years of purchase given है थ्री ईयर, तो यहाँ पे आपको थ्री रख, रखना है और जब मैं इसकी मल्टीप्लाई करूँगी तो यहाँ पे मेरी जो गुडविल की वैल्यू निकल के आ गई एटीन थाउजेंड, ठीक है। तो ये ऐसे आपको करना है क्या, एवरेज प्रॉफिट मेथड से। तो ये पूरे चांसेज है कि भाई यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल जाए आप लोगों को, ये इंपॉर्टेंट है आपका एवरेज प्रॉफिट मेथड है ना, ये इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट मेथड हमारा सुपर प्रॉफिट मेथड। नेक्स्ट है हमारा सुपर प्रॉफिट मेथड। तो सबसे पहले सुपर प्रॉफिट मेथड में हम जो गुडविल है उसको किस तरह से निकालेंगे, क्या फॉर्मूला रहेगा वो मैं आपको बता देती हूँ। नोट आप कर सकते हो, फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो एटलीस्ट फॉर्मूला आप ज़रूर लर्न करके जाना। फॉर्मूला भी डायरेक्ट आपसे एमसीक्यू में पूछा जा सकता है या फिर एक छोटा सा क्वेश्चन भी दे सकते हैं। अब देखिए, अब हम बात करेंगे सुपर प्रॉफिट मेथड की। तो सुपर प्रॉफिट में हम गुडविल कैसे निकालती है, इसके लिए हमें क्या चाहिए, सुपर प्रॉफिट चाहिए और साथ ही हमें वही same number of the years of purchase, ठीक है, एन वाई पी से मैंने इसको डिनोट किया है, क्या, नंबर्स ऑफ ईयर्स परचेज, ठीक है, नंबर ऑफ ईयर परचेज, ये आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, number of year purchase. Super profit अब हमें निकालना होगा, तो सुपर प्रॉफिट का बेसिकली फॉर्मूला हमारा क्या होगा, सुपर प्रॉफिट हम कैसे निकाल सकते हैं कि भाई जो हमारा average profit minus normal profit, average profit में से जब हम माइनस करेंगे नॉर्मल प्रॉफिट तो हमारा क्या निकल के आएगा, सुपर प्रॉफिट हमारा निकल के आएगा, ठीक है। एवरेज प्रॉफिट का मतलब क्या, अभी एक्चुअल में जो हमने प्रॉफिट हम हमारा जो बिजनेस है जो अर्न कर रहा है, एक तरह से एवरेज प्रॉफिट का मतलब क्या है, अभी एक्चुअल में हमने कितना अर्न किया है, एक्चुअल में जो प्रॉफिट हम अर्न कर रहे हैं। और नॉर्मल प्रॉफिट का मतलब क्या कि भाई इतना हमें अर्न करना चाहिए था नॉर्मल। तो नॉर्मल प्रॉफिट हम कैसे निकालते हैं, नॉर्मल प्रॉफिट के लिए भी आपका फॉर्मूला हो जाएगा क्या, जो फर्म की कैपिटल है, firm's capital multiply by normal rate आपकी गिवन होगी और डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है। एक रेट गिवन होगी कि भाई जैसे फॉर एग्जांपल मैं बात करती हूँ, एक फर्म है उसमें पाँच लाख रुपए लगे हुए हैं, फर्म की कैपिटल है पाँच लाख और नॉर्मल रेट अभी दस परसेंट, नॉर्मल रेट कितनी है दस परसेंट की भाई कम से कम है ना दस परसेंट तो हमारी जो फर्म है ना वो अर्न करेगी। तो यहाँ से जब मैंने निकाल लिया कि भाई नॉर्मल प्रॉफिट मेरा कितना होना चाहिए, जब मैंने पाँच लाख का दस परसेंट निकाला तो भी मेरा नॉर्मल प्रॉफिट होना चाहिए था पचास हज़ार, ठीक है। लेकिन जब मैंने एक्चुअल में चेक किया तो मेरा एवरेज प्रॉफिट निकल के आया सिक्सटी थाउजेंड।
एक्चुअल में मेरा प्रॉफिट कितना हुआ, साठ हज़ार। और वैसे अगर देखा जाए तो मेरा नॉर्मल प्रॉफिट कितना, जैसे भी और जो फर्म है, बाकी की जो फर्म है वो नॉर्मली पचास हज़ार अर्न कर रहे हैं। अगर किसी ने पाँच लाख रुपए लगा रखे हैं ना, जो दूसरी फर्म है, अगर किसी ने पाँच लाख की कैपिटल लगा रखी है तो वे दूसरी फर्म दस परसेंट की रेट से पचास हज़ार ही कमा रही है। लेकिन जो मेरी फर्म है ना, मेरी फर्म ने पाँच लाख रुपए लगा के भी साठ हज़ार हमने कमाए हैं। तो it means यहाँ पे मेरा ये क्या निकल के आया, सुपर प्रॉफिट निकल के आया। सुपर प्रॉफिट मैं अर्न कर रही हूँ, ठीक है। सुपर प्रॉफिट कितना, मैं फिर नॉर्मल प्रॉफिट माइनस करके भाई दस हज़ार मैंने सुपर प्रॉफिट अर्न किया। बस अब आप लोगों के पास सुपर प्रॉफिट है तो यहाँ पे सुपर प्रॉफिट की जो वैल्यू निकल के आएगी पुट करनी है, और number of the years purchase आपको गिवन होंगे जितने भी है टू थ्री, जैसे मैं बोलती हूँ अगर टू गिवन है तो आपकी गुडविल की वैल्यू निकल के आ जाएगी ट्वेंटी थाउजेंड। तो इस तरह से आपको निकालनी है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका क्या, ये हो जाएगा आपका सुपर प्रॉफिट। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट है, इसके बाद नेक्स्ट है हमारा कैपिटलाइजेशन मेथड। नेक्स्ट है हमारा कैपिटलाइजेशन मेथड। तो देखिए कैपिटलाइजेशन मेथड हम कैसे करेंगे, इसमें हम गुडविल है उसको कैसे निकालेंगे। इसमें हमारे दो मेथड्स है कैपिटलाइजेशन, जो हमारा थर्ड मेथड अब क्या, कैपिटलाइजेशन मेथड, जिसके इस मेथड के थ्रू भी हम क्या करेंगे, जो गुडविल है उसकी वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। इसमें भी हमारे दो मेथड्स होंगे, capitalisation of average profit method. एक बार तो हम कैपिटलाइजेशन किसका करेंगे, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट method, और एक बार हम कर देंगे capitalisation of the super profit, ठीक है। एक, एक बार हम क्या कर देंगे, कैपिटलाइजेशन ऑफ, कैपिटलाइजेशन ऑफ लिख लेना आप यहाँ पे, capitalisation of super profit method, ठीक है। तो ये दो मेथड्स, अब इसमें मैं आपको फॉर्मूला बता देती हूँ कि किस तरह से आपको करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, कैपिटलाइजेशन यहाँ पे करना होगा, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट, जो एवरेज प्रॉफिट है उसका आपको कैपिटलाइजेशन करना होगा। एक तरह से कैपिटलाइजेशन वैल्यू हम निकालेंगे, कैपिटलाइजेशन वैल्यू ऑफ एवरेज आप लिख सकते हो यहाँ पे, कैपिटलाइजेशन वैल्यू मैंने शॉर्ट में लिख दिया है, पूरा अगर किसी को लिखना है तो लिख लीजिए। Capitalisation value of average profit, जो एवरेज प्रॉफिट है भाई, जो प्रॉफिट हम अर्न कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि भाई उस पर हमें कितनी कैपिटल लगानी चाहिए। तो एक तरह से capitalisation value of average profit की कैपिटलाइजेशन वैल्यू हम निकाल लेंगे। वो हम कैसे निकाल लेंगे, जो हमारा एवरेज प्रॉफिट है भाई, जो एवरेज प्रॉफिट हम अर्न कर रहे हैं, ठीक है, Multiply by hundred upon जो नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न आपकी गिवन है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड और नीचे आप क्या करोगे, नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है। तो इस तरह से हम कैपिटलाइजेशन वैल्यू निकाल लेंगे एवरेज प्रॉफिट की, कि भाई अगर मेरी फर्म पचास हज़ार रुपये अर्न कर रही है, ठीक है, जो मेरा एवरेज प्रॉफिट है वो कितना है, एवरेज प्रॉफिट है मेरा पचास हज़ार और जो मेरी नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न है वो कितनी है, दस परसेंट। तो भाई पचास हज़ार प्रॉफिट है और नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न दस परसेंट है, तो भाई पचास हज़ार प्रॉफिट अर्न करने के लिए मुझे कितनी कैपिटल लगानी पड़ेगी, तो कैपिटलाइजेशन वैल्यू हम निकालेंगे एक तरह से पचास हज़ार प्रॉफिट। तो यहाँ पे अगर मैं निकालूं तो देखिए, तो फॉर्मूला क्या बना, एवरेज प्रॉफिट, एवरेज प्रॉफिट मेरा कितना है fifty thousand, normal rate of return मेरी कितनी है टेन। तो जब मैं इसको सोल्व करूँगी तो ये मेरा पाँच लाख आएगा। तो कहने का मतलब क्या कि भाई अगर मेरी फर्म पचास हज़ार रुपये कमा रही है, पचास हज़ार रुपये अगर मेरे एक्चुअल में प्रॉफिट है, तो उसके लिए मुझे पाँच लाख कैपिटल लगानी पड़ेगी। आई बात समझ में? तो मैंने कैपिटलाइजेशन वैल्यू निकाल ली एवरेज प्रॉफिट की, वह वो हमारी कितनी निकल के आई, पाँच लाख, ठीक है। अब आगे हमें क्या करना है, अब हम निकाल देंगे यहाँ पे गुडविल। गुडविल का फॉर्मूला अब क्या होगा, अब देखिए गुडविल का फॉर्मूला हो जाएगा जो आपकी कैपिटलाइज्ड वैल्यू निकल के आई है उसमें से हम माइनस कर देंगे जो हमारी नेट एसेट्स है। कैपिटलाइजेशन वैल्यू ये होनी चाहिए और एक्चुअल में हमारी नेट एसेट्स कितनी गिवन है। नेट एसेट्स नोट कर लीजिए, फुल फॉर्म सीवी का मतलब क्या है, capitalisation value minus net asset, बस आपका आ जाएगा। अब फॉर एग्जांपल भी कैपिटलाइजेशन वैल्यू मेरी फाइव लाख आई और मैंने देखा तो मेरी जो नेट एसेट है ना वो मेरी फोर लाख है, तो it means जो ये एक लाख का डिफरेंस आया ये मेरी क्या है, वैल्यू ऑफ गुडविल। तो इस तरह से capitalisation of average profit method करके भी हम क्या कर सकते हैं, जो गुडविल है उसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं। अब उसके बाद हमारा जो सेकंड मेथड है वो क्या था, capitalisation of the super profit method. अब हम क्या करेंगे, कैपिटलाइजेशन करेंगे सुपर प्रॉफिट मेथड का। तो ये सबसे ईजी, आपको कुछ नहीं करना, सुपर प्रॉफिट आपका गिवन होगा, यहाँ पे जो गुडविल की वैल्यू है वो कैसे निकालोगे, यहाँ पे जो भी आपका सुपर प्रॉफिट गिवन होगा उसकी मल्टीप्लाई कर दोगे hundred upon normal rate of return, बस डायरेक्ट आपको सोल्व करना है और आपका आंसर आ जाएगा। डायरेक्ट आपको सोल्व करना है और आपका आंसर आ जाएगा गुडविल की वैल्यू। जैसे सुपर प्रॉफिट है मेरा दस हज़ार और वही सेम मेरी hundred normal rate of return मेरा टेन परसेंट गिवन है, तो गुडविल की वैल्यू मेरी कितनी निकल के आ गई, वन लाख। तो इस तरह से आपको बेसिकली ये फॉर्मूलाज पता होने चाहिए, छोटा सा क्वेश्चन आपको मिल जाए फिर ताकि आप इजीली क्या कर पाओ, इन क्वेश्चन को सोल्व कर पाओ, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसी के साथ ही दो मेथड्स और है, दो मेथड्स और हमारे कौन कौन से, परचेज कंसिडरेशन और उसके बाद हमारा क्या है, एन्युटी मेथड, ठीक है। तो ये भी मैं आपको बता देती हूँ, ये भी बिल्कुल ईजी है, यहीं पे बता देती हूँ। फोर्थ मेथड है हमारा परचेज कंसिडरेशन। परचेज कंसिडरेशन में आपका कुछ भी नहीं है, आपको क्वेश्चन में किस तरह से गुडविल निकालनी होगी, यहाँ पे फॉर्मूला क्या हो जाएगा, गुडविल की वैल्यू कैसे निकलेगी, goodwill is equal to purchase consideration, PC का मतलब क्या है, purchase consideration minus net asset. आपको क्वेश्चन में गिवन होगा कि भाई परचेज कंसिडरेशन इतना है और नेट एसेट्स आपकी इतनी बनी है और उसको माइनस कर दोगे तो आपका क्या निकल के आ जाएगा, गुडविल, ठीक है। तो हाँ, आपको इनमें भी हो सकता है कि भाई नेट एसेट्स आपको डायरेक्ट न देखने को मिले, उसमें लाइबिलिटीज़ वगैरह इंक्लूड हो तो फिर वो आपको निकालनी पड़ेगी। तो इस तरह से फिर इनको माइनस करोगे तो आपकी क्या आ जाएगी, गुडविल की वैल्यू आ जाएगी। इसी के साथ ही फिफ्थ मेथड है हमारा, अब हमारा फिफ्थ मेथड एन्युटी मेथड। तो इसमें भी आपका यहाँ पे जो फॉर्मूला बता देती हूँ मैं, गुडविल निकालने का जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, इसमें आपको एक वैल्यू होगी, ठीक है, एन्युटी की वैल्यू होगी वो गिवन होगी। तो आपको क्या करना है, सुपर प्रॉफिट आपको गिवन होगा और इसी के साथ ही आप यहाँ पे इसको निकाल दोगे जो आपकी present value of annuity given हो, ठीक है। आप फॉर्मूला ही कर लीजिए, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, पांच मेथड। मेन जो मैंने वैसे आपको बता दिया कैपिटलाइजेशन मेथड या जो एवरेज है, सुपर और कैपिटलाइजेशन है, ठीक है, ये दो मेथड्स है, इनका भी थोड़ा सा आइडिया आप लोगों को होना चाहिए। तो ये था अभी जो हमने किया, जो गुडविल है, गुडविल को मैंने कंप्लीट करा दिया, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे जो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होगा और इसी के साथ ही भी सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या है और आपका गेनिंग रेशियो क्या है। रुकिए, अभी थोड़ा सा इसमें गुडविल का थोड़ा सा और बचा हुआ है, वो भी मैं करा देती हूँ, वो मुझे ध्यान नहीं रहा, ठीक है। तो देख लेते क्या है, कई बच्चों ने तो बंद कर दिया होगा। तो देखिए ट्रीटमेंट तो हमने किया ही नहीं कि भी गुडविल को कैसे लेके आया जाएगा, क्या ट्रीटमेंट होगा, किस तरह से उसकी रिकॉर्डिंग होगी। तो अब हम करेंगे ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल। अब हम करेंगे ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल कि भाई जो नया पार्टनर आएगा, ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली हम बात करेंगे कि जो गुडविल है वो किस तरह से आपकी आएगी। कैश जो पार्टनर है वो कई बार उसको कैश में एट the time, अगर मैं ये बात करती हूँ ना ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, तो यहाँ पे स्पेशली अभी मैं बात करूँगी at the time of admission, at the time of admission, admission के टाइम जो गुडविल है उसका ट्रीटमेंट कैसे होगा, ठीक है। एक मिनट रुक जाइए। तो भी कैश में लेके आया है पार्टनर गुडविल को, या फिर वो उसको कैसे लेके आया है, या फिर उसको गुडविल को भाई आपका इन काइंड लेके आया है, या फिर लेके ही नहीं आया, तो ये कई सारे फैक्टर है, ठीक है। तो उसके बेस पे मैं आपको कराऊंगी। देखिए मैं बिल्कुल कई बुक्स में से लेके तब आपको करा रही हूँ, मैं किसी एक बुक्स में से नहीं करा रही हूँ, ठीक है। देख रही हूँ कि भी कौन कई किसी बुक से आपका कुछ छूट ना जाए, तो इसलिए ध्यान से देखिएगा।
तो ये at the time of admission का मैं ट्रीटमेंट आपको बता रही हूँ, तो थोड़ा सा ध्यान से सुनना। तो when the new partners brings goodwill in cash, तो फर्स्ट केस बनेगा अगर जो पार्टनर है, जो नया पार्टनर आया है, वो गुडविल को कैसे लेके आया है, इन कैश, ठीक है। तो इन कैश लेके आया है, तो देखिए जनरली हमारी क्या एंट्री होगी, तो इसमें हमारी होगी जब भी गुडविल आएगी तो फर्स्ट एंट्री होगी कैश या फिर bank account debit to premium for goodwill. तो जब भी नया पार्टनर आता है वो कुछ हिस्सा गुडविल का लेके आया और उसको हम बोलते हैं प्रीमियम फॉर गुडविल। तो जितना भी लेके आया, ठीक है। और फाइनली जो वो गुडविल लेके आता है नया पार्टनर, उस पर किसका राइट्स होता है, वो किसको मिलती है, जो ओल्ड पार्टनर्स है, जो सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स है। ओल्ड पार्टनर में भी कौन, जो सेक्रीफाइस है, जिन्होंने सेक्रीफाइस किया है। नेक्स्ट वीडियो में थोड़ा और अच्छे से कराऊंगी आपको कि भी सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या है, न्यू रेशियो क्या है, इसके बारे में बताऊंगी। अभी के लिए आप थोड़ा सा देख लीजिए, ठीक है। कैश या फिर bank account debit to premium. और मैंने क्या बताया, जो प्रीमियम फॉर गुडविल है इस पर किसका राइट है, जो आपके सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है। तो ये फाइनली किसको मिल जाएगी, प्रीमियम फॉर गुडविल किसको मिल जाएगी, ये मिल जाएगी to sacrificing partner in their sacrificing ratio, जितने भी पार्टनर है ए बी सी, ठीक है। अगर तीनों ने सेक्रीफाइस किया तो तीनों को मिलेगी उनके सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। अगर पार्टनर तो तीन थे ए बी सी और डी एक नया पार्टनर आया था, ठीक है, लेकिन सी ने सेक्रीफाइस नहीं किया, तो अब उस केस में सिर्फ ए और बी को ही मिलेगी। ये बात भी आपको याद रखनी है। तो इस तरह से हमारा यहाँ पे होगा ट्रीटमेंट, ठीक है। और अगर बाई चांस जो न्यू पार्टनर है वो कैश में ना लेके आए, अब कैश में नहीं लेके आया, ठीक है, तो उस केस में हमारी क्या एंट्री होगी, तो उस केस में हमारी डायरेक्ट हो जाएगी यहाँ पे जो हमारा पार्टनर होगा ना, तो उसका हम करंट अकाउंट या फिर कैपिटल अकाउंट जो भी हमारा अकाउंट है वो हम डेबिट करेंगे, ठीक है। तो जो हमारा न्यू पार्टनर होगा, जो न्यू पार्टनर होगा उसका करंट अकाउंट या फिर कैपिटल अकाउंट जो भी है वो अकाउंट हम क्या करेंगे, डेबिट, ठीक है। न्यू पार्टनर्स कैपिटल या फिर करंट अकाउंट डेबिट, तो डायरेक्ट फिर हमारा आ जाएगा टू सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। बस एक ही एंट्री होगी, अगर वो कैश में नहीं लेके आया तो न्यू पार्टनर्स करंट या फिर capital account debit to sacrificing partner, अगर वह कैश में नहीं लेके आया। अगर पार्टली कैश में लेके आया तो फिर भी जितना हिस्सा कैश में लेके आया तो कैश वाली एंट्री कर देंगे, और जितना नहीं लेके आया वो वह एंट्री आप ऐसे कर दोगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका इसके अंदर। अब इसमें हम बात करते हैं, दो बातें और मैं इसके अंदर आपको बता देती हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया था जो गुडविल है, गुडविल का जो ट्रीटमेंट करते हैं, गुडविल हमारी एक इंटेंजिबल एसेट है, और जो इंटेंजिबल एसेट है उसका जो ट्रीटमेंट किया जाता है वो किसके अकॉर्डिंग किया जाएगा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26। अब देखिए, अब मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे दो तरह की गुडविल होती है, दो तरह की गुडविल है, कौन कौन सी, एक गुडविल है purchased goodwill, goodwill purchased गुडविल और एक है सेकेंड है सेल्फ जनरेटेड गुडविल, ठीक है। सेल्फ, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, सेल्फ जनरेटेड गुडविल। अब देखिए परचेज गुडविल नाम से ही आइडिया है, पता चल रहा है हमें देख के कि भाई परचेज गुडविल का मतलब क्या है कि जो गुडविल हमने क्या है परचेज किया, जिसको हमने खरीदा है। सेल्फ जनरेटेड वे जो हमने खुद से जनरेट किया, हमने अपने खून पसीने की कमाई से मेहनत करके जिस गुडविल को हमने कमाया है, तो वो हमारी क्या कहलाएगी, सेल्फ जनरेटेड गुडविल। तो purchase goodwill may be accounted for in the books of accounts. जो हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर परचेज गुडविल है इसको ही रिकॉर्ड किया जाता है, ये बात आप याद रखना, ठीक है। इसकी रिकॉर्डिंग की जाती है, इसको शो किया जाता है कहाँ पे, एसेट साइड में, ठीक है। एसेट साइड में हम क्या करते हैं, परचेज गुडविल को शो करते हैं, या मैं कह सकती हूँ कि भाई हम रिकॉर्ड करते हैं। जो सेल्फ जनरेटेड गुडविल है उसकी अकाउंटिंग नहीं की जाती है, उसको रिकॉर्ड नहीं किया जाता है, ये बात आपको याद रखनी है। किसी को राइट डाउन करना है तो यहाँ पे राइट डाउन कर सकते हो। Purchased goodwill may be accounted, purchase goodwill may be accounted for in the books and shown as an asset, और उसको हम क्या दिखाते हैं, एक एसेट हम उसको दिखाते हैं। और ये जो गुडविल है, जो हमने गुडविल एसेट एज एसेट हमने दिखाई है, ये generally amortized within ten years और within the life of the goodwill. Accounting standard 26 ये बोलता कि भाई इस गुडविल को जब हम एसेट साइड दिखा देंगे तो फिर जनरली या तो 10 साल के अंदर हम इसको अमोर्टाइज कर देंगे या फिर विद इन द लाइफ, ठीक है, जो भी लाइफ रहेगी गुडविल की उसके अकॉर्डिंग हम इसको राइट ऑफ कर देंगे। वहीं पे जो सेल्फ जनरेटेड गुडविल है is not accounted for in the books and not shown as an asset, तो हम उसको रिकॉर्ड भी नहीं करते, इसकी जो एक तरह से बुक्स के अंदर हम इसको शो नहीं करेंगे, इसको रिकॉर्ड हम नहीं करेंगे। तो ये बात आपको याद रखनी है, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि भी कौन सी गुडविल है जिसको रिकॉर्ड किया जाता है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर शो करते हैं, और कौन सी गुडविल है जिसको हम शो नहीं करते। तो ये था आज की वीडियो में गुडविल से रिलेटेड, और अभी चेक करती हूँ अगर कुछ बचा होगा तो नेक्स्ट वीडियो में, अदरवाइज हमारा जो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो वह हम स्टार्ट करते करेंगे। तो बताइए वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।